व्यवस्था हमारे समाज के लिए एक कलंक बन करके रह गई है। जब तक हम शिक्षा को, अपने बच्चों के शिक्षा का स्तर नहीं बढ़ाएंगे, हम आगे नहीं बढ़ सकते।
तो समाज से अंधविश्वास खत्म होना चाहिए, पाखंडवाद खत्म होना चाहिए, नशा मुक्ति होना चाहिए।
दो रास्तों पर लड़ाई लड़नी है। एक रास्ता जुडिशियरी का रास्ता है, दूसरा रास्ता जनमत का रास्ता है। मैं हिम्मत हारने वाला नहीं हूं, मुझे दिखाई देता नहीं है, फिर भी मैं उस चैलेंज को स्वीकार करता हूं।
इस महान देश में जब आज़ादी पाई थी उस समय हमारी सभ्यता अमेरिका की सभ्यता से कहीं अच्छी थी, मगर यहाँ इस देश में जो व्यवस्था 1947 से लागू की गई उसके रहते हुए जो गरीब आदमी थे वो गरीबी रह गए और जो अमीर थे वो अमीर बढ़ते चले गए। ये व्यवस्था हमारे समाज के लिए एक कलंक बन करके रह गई है और जिसका मुख्य कारण है कि जो शिक्षा का स्तर है वो गांवों तक नहीं पहुंचने दिया गया। गांवों का जो स्कूलों का इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो गांवों पे बेसिक, जहां 75% के 90% लोग गांवों में रहते हैं, वहां का शिक्षा का जो स्तर है वो इतना पुअर है कि उसको आगे बढ़ने ही नहीं दिया जा रहा। इस 70 सालों में हर सरकार आई पर उन्होंने कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाया जो गांवों की शिक्षा की ओर ध्यान दे सके। जब तक हम शिक्षा अपने बच्चों को ठीक से नहीं दे पाएंगे, हम उनका उत्थान नहीं कर सकते। ये एक मेन मुद्दा है कि जिसकी तरफ सरकार आंख बंद करके चली है और इसका मूल कारण आप सभी लोग जानते हैं कि ये जो छोटे और गरीब जो तबका है उसको उठाने देना ही नहीं चाहते। कोई अपनी काबिलियत से और अपने दम पर अगर कोई बन गया तो आगे चला गया, अदरवाइज 90% जो जितने भी देशवासियों के बच्चे हैं वो सब निम्न स्तर पर ही रह जाते हैं। और इसका रिजल्ट ये होता है कि हम लोग उस स्तर तक नहीं पहुंच पा रहे, ये गरीब लोग उस स्तर तक नहीं पहुंच पा रहे कि जो बेसिक है वो शिक्षा का अभाव है। जब तक हम शिक्षा को, अपने बच्चों के शिक्षा का स्तर नहीं बढ़ाएंगे, हम आगे नहीं बढ़ सकते। ये सोच करके देख लीजिए। मैं यही अपील आप सभी लोगों को और सभी समाजवादियों को करूंगा कि किसी भी तरह बच्चों को अपनी शिक्षा, चाहे आपने लोन लेना पड़े चाहे उधार, इस बार मैंने पहले भी शायद इस बोला था कि अपने बच्चों की शिक्षा को उच्च स्तरीय शिक्षा देने में किसी भी तरह आगे बढ़ो तो आप सत्ता पे कब्जा कर पाओगे। तब इनके ये एक बेसिक चीज है।
मैं चाहूँगा कि जितने भी हमारे गांव का और गांव के जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, ये सरकारों की जिम्मेवारी है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इस स्तर का होना चाहिए जिससे बच्चों को अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सके।
मैं 2-3 पॉइंट बोलूँगा। एक तो समाज से अंधविश्वास खत्म होना चाहिए, समाज से अंधविश्वास खत्म होना चाहिए। दूसरा पाखंडवाद खत्म होना चाहिए और तीसरा नशा मुक्ति होना चाहिए। और इसके लिए हम लोग ही जिम्मेदार हैं। हमारी महिलाएं पाखंडवाद को छोड़ें, अंधविश्वास को छोड़ें, नशा को छोड़ें। और इसके साथ और भी चीज़ें हैं। मैं फेसबुक पर लिखता रहता हूं कि जो श्रद्धा की सेज सजाकर और समाज के न्याय के साथ बलात्कार करेंगे, मैं उसका विरोध हर समय करता रहूंगा। जय भीम, जय भारत, जय संविधान।
कि ये देश तथागत बुद्ध का देश है, ये देश नानक साहब का देश है, ये देश कबीर का देश है, ये मनुस्मृति चाहने वालों का देश नहीं है। लड़ाई दो खामों पे लड़ाई लड़नी है। ये लड़ाई जुडिशियल पे तो हम अब लड़ने के योग्य हो गए हैं, अब हमें कमी नहीं रही है। लेकिन मैं स्पष्ट कह देना चाहता हूं यहाँ पे कि हम जनमत के उसमें अभी हम कमजोर हैं, इसको हमें ताकतवर बनाना है और मनुवादियों के मंसूबे को हमें पूरा नहीं होने देना है। यहाँ पर मैं कह देना चाहता हूं कि साथियों, धर्म जो मानता है माने, लेकिन उसको ढीला करना पड़ेगा। और जाति की बात हो क्या रहा है, जाति के नाम पर संगठन लोग बना लेते हैं और उसके नाम पे अलग अलग दलों से लड़ते हैं चुनाव, और बहुजन का वोट बढ़ जाता है। हमें बहुजन के वोट को जिस दिन हमें एक कर लेंगे, हमें बहुत हमारे सामाजिक संगठन हमारे यहाँ उपस्थित हैं, मैं कह देना चाहता हूँ उनके नेतृत्व से कि हम यदि एक कर लेंगे सामाजिक संगठनों को तो वो दिन दूर नहीं कि सत्ता हमारी होगी, शासन हमारा होगा, न्याय हमारा होगा और हम किसी भी क्षेत्र में, चारों क्षेत्र में हम कहीं पीछे नहीं रहेंगे, नहीं रहेंगे, नहीं रहेंगे। मैं हिम्मत हारने वाला नहीं हूँ, मुझे दिखाई देता नहीं है, फिर भी मैं उस चैलेंज को स्वीकार करता हूँ और चैलेंज को स्वीकार करता हूँ और आपको उत्तर प्रदेश में ऐसा संगठन बना के दे दूंगा कि वो लड़ाई आपकी लड़ेगा और जीतेगा।